Life is a time pass. क्या फर्क पड़ता है? कोई दिक्कत नहीं, पता नहीं। जो थारी राय सो मारी राय। Nothing to do, nowhere to go. देखो सुनो मत बोलो। Wherever, whenever, whatever you are, be hundred percent Karnataka. किसी को आओ मत कहो, किसी को जाओ मत कहो। ना कुछ पाना ना कुछ खोना। Who asked you live at zero complaint level? मौज में रहो, be happy.
Shri Krishna Shri Krishna Shri Krishna Shri Krishna. गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णुः गुरुर्देवो महेश्वरः। गुरु साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। तस्मै श्री गुरवे नमः। जो सिद्धांत के रूप में बताया था प्रथम अध्याय में, न तत्र चक्षुर्गच्छति न वाग्गच्छति न मनः न विद्मः यथा एतद् अनुशिष्यात्, वही बात कथा के रूप में, एक कहानी के रूप में तीसरे खंड में बताई थी। सिद्धांत तो वही है, पहले जो बताया हो सकता है हमारे दिमाग में न घुसे, फिर कहानी के माध्यम से। अब हमारा चिंतन यही है कि जो सिद्धांत बताया वो कैसा अपने जीवन में उतारे। तो यहाँ उन्होंने कहानी बताई। पहले तो इनको ऐसे लगा सभी देवताओं को, जब उनके जीवन में सफलता हो गई असुरों को जीतने की, कि हमने ही सब कुछ किया है, ये सब हम लोगों की कहानियाँ हैं, मैंने ये किया, मैंने वो किया, मैं ऐसा करता हूँ, मैं वैसा करता हूँ। और फिर एकदम सामने ऐसा प्रसंग आ जाता है, देखो मैंने किसका बुरा नहीं किया, क्यों मेरे जीवन में ऐसे हो रहा है। माने सफलता हुई तो मैंने किया और विफलता हुई तो भगवान की अवकृपा हो गई। इससे दोगलापन और क्या हो सकता है।
और इसीलिए वहाँ सफलता का सेलिब्रेशन चल रहा था तो ईश्वर आ गए यक्ष रूप में। और फिर उसको जानने के लिए, माने परमात्मा को जानने के लिए उन्होंने क्या किया, पहले तो अग्नि को भेजा। अग्नि है वाणी की देवता, तो न वाग गच्छति, जो शब्दों का विषय नहीं है, तो क्या करें, मौन रहे। लेकिन हम सब जानते हैं, गीता जानते, उपनिषद जानते, रामायण जानते, वाह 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 वाह, तो उसको पंचर कर दिया। फिर दूसरे देवता गए, वायु देवता। हम दुनिया को उखाड़ के फेंक सकते हैं, अच्छा तो इस घास के पत्ते को उठाओ, नहीं हो सका। तो वायु देवता स्पर्शेंद्रिय के देवता या प्राणों के देवता, इसीलिए वो भी यहाँ काम नहीं करते। तो इस कप का तात्पर्य क्या हो गया? यदि आपको अपने स्वरूप को पहचानना है तो पहले ज्ञानेंद्रिय और कर्मेंद्रिय इनका त्याग करना आवश्यक है। इनका त्याग करना माने क्या? देखो, सुनो, ये है ज्ञानेंद्रिय का क्षेत्र। मत बोलो, ये है कर्मेंद्रिय का क्षेत्र। तो जब तक कि हम अपने ज्ञानेंद्रिय और कर्मेंद्रिय इनसे ऊपर नहीं उठेंगे, तब तक ये दुनिया का झमेला ऐसा ही चलता रहेगा। फिर इंद्र भगवान गए। इंद्र कौन है? इन सभी ज्ञानेंद्रिय कर्मेंद्रियों के देवता या राजा। इन सब के पीछे, ज्ञानेंद्रिय कर्मेंद्रिय के पीछे मन होता है। माने मन ही व्यक्त हो रहा है इंद्रियों के रूप में। जैसे बिजली ही व्यक्त हो रही है प्रकाश के रूप में, फैन की गति के रूप में, सबके पीछे वही है। लेकिन ये बल्ब को ऐसे लगता है देखो मैंने ही सबको प्रकाशित किया, फैन को ऐसे लगता है कि मैं ही सबको हवा दे रहा हूँ। तो, तो इन सब के पीछे मन है, ज्ञानेंद्रिय कर्मेंद्रिय। फिर उन्होंने मन को कहा कि देखो भाई कौन है, हम तो नहीं समझ पाए। तो मन गया वहाँ, हाँ हाँ मैं मैं तो राजा हूँ ना, मुझे तो जानना ही है। वहाँ से वो यक्ष देवता गायब हो गए। बहुत छोटी दिखती है कहानी, इसका चिंतन करो तब जाकर के सूक्ष्मता प्रकट होती है। तो जैसे ये गए तो यक्ष देवता गायब हो गए।
क्योंकि मन को क्या आदत पड़ी हुई है? मन को आदत पड़ी हुई है किसी को इंद्रियों के माध्यम से जानो, किसी को कर्मेंद्रिय के माध्यम से ले आओ, त्याग करो, पकड़ो, सुधारो। माने जब तक के इस मन के पास कर्मेंद्रिय ज्ञानेंद्रिय नहीं होते तब तक के यह मन कुछ भी करने में असमर्थ है। और इसीलिए जब ये यक्ष देवता गायब हो गए, अब मन की विशेषता क्या है उसको ये समझ में आया कि न तत्र चक्षुर्गच्छति न वाग्गच्छति, ये समझ में आया। और फिर वहां वो शांत हो गया। तो मन शांत होना माने क्या? ज्ञानेंद्रिय और कर्मेंद्रिय इन दोनों के प्रभाव से मुक्त होकर के जीना, यही मन की शांति है। और ऐसे शांत मन में फिर वहां स्त्रियाम आजगाम बहुशोभमानाम उमाम हैमवतीम, वहां ब्रह्म विद्या प्रकट हो गई। और कैसी अत्यंत सुंदर है। सभी विद्याओं में सर्वश्रेष्ठ विद्या यदि कोई है तो वो है ब्रह्म विद्या। और उसके बाद क्या हुआ? अब ये चतुर्थ अंतिम खंड प्रारंभ होता है। सा ब्रह्मेति होवाच ब्रह्मणो वा एतद्विजये महीयध्वम इति ततो हैव विधांचकार ब्रह्मेति। अब ये इंद्र ने क्या किया, उसके सामने जो ब्रह्म विद्या प्रकट हो गई, हमारे, अम, श्रुति माता प्रकट हो गई, तो उस श्रुति माता ने क्या कहा इंद्र को? सा ब्रह्मेति होवाच। उन्होंने कहा कि देखो ये जो यहाँ विजय हो गया है ना, तुमने इस युद्ध में जय प्राप्त किया, ये तुम्हारा नहीं है। कहते हैं सा ब्रह्मेति होवाच। तुमको लगा कि मैंने ये किया, हाँ ये विजय तुम्हारी नहीं है। ब्रह्मणो वा एतद् विजय मही अध्वम, यह तो भगवान की कृपा, भगवान का आशीर्वाद, भगवान की इच्छा, जिसके कारण तुमको इतनी बड़ी सफलता का श्रेय मिल रहा है। देखो महाराज, व्यक्ति के जीवन में दुख आते हैं तो उसको आदमी पचा सकता है, लेकिन अखंड रूप से यदि सफलता मिलती रहे तो अपनी सफलता को डाइजेस्ट करना बड़ा कठिन होता है। व्यक्ति अपने आप को बड़ा तीस मार का समझने लग जाता है, मैं ये करूँ, मैं वो करूँ, इस प्रकार से। तो सा ब्रह्मेति होवाच ब्रह्मणो वा एतद्विजये महीयध्वम। तो हमारे सबके जीवन में ये स्पष्टता होनी चाहिए। देखो, इसका आप दुनिया में देख सकते हैं। कई बार हम चाहते हैं, समझो कोई व्यक्ति है, उसका हाथ को लकवा लग गया, तो वो चाहता है कि मैं अपने हाथ से सर को खुजलाऊं, खुजली आ रही है, तो उसकी इच्छा शक्ति तो है, लेकिन परमात्मा की इच्छा शक्ति उसके साथ नहीं है, तो वो खुजलाने के लिए भी हाथ नहीं उठा सकता। एक छोटा सा उदाहरण है। इसी प्रकार से जब जब हमारी कोई इच्छा पूरी नहीं होती तो ये समझ लेना कि इस इच्छा का भगवान ने समर्थन नहीं किया है। लेकिन ये बात समझ में नहीं आती और फिर व्यक्ति इसी में लगा रहता है कि मैंने ये किया, मैंने वो किया, और यदि नहीं हुआ तो फिर किसी अन्य को बदनाम करना शुरू करते हैं। तो देखो, मैं मेडिटेशन करना चाहता हूँ, लेकिन सुबह के लोग आके डिस्टर्ब करते रहते हैं। तो संतो, तो सा ब्रह्मेति होवाच ब्रह्मणो वा एतद्विजय महीयध्वम ततो हैव विदांचकार ब्रह्मेति। तब इस मन ने जाना, माने ज्ञानेंद्रिय कर्मेंद्रिय नहीं जान सकते। ज्ञान जितना होता है वो सभी का सभी ज्ञान केवल मन में ही होता है। जितने भी अनुभव होते हैं, शरीर को कोई अनुभव नहीं होता, इंद्रियों को कोई अनुभव नहीं होता, इंद्रियों के माध्यम से मन को होता है। जैसे हमारे आंखों के सामने चश्मा है, क्या ये चश्मा देख रहा है? चश्मा नहीं देख रहा, चश्मे के पीछे दृष्टि आंखें हैं। क्या आंखें देख रहे हैं? नहीं, आंखों के पीछे दृष्टि है। क्या दृष्टि देख रही है? नहीं, दृष्टि के पीछे मन है। कितनी सूक्ष्मता है, लेकिन हम इसको पकड़ते नहीं। और इसीलिए जैसे जैसे सूक्ष्मता बढ़ती है ज्ञान की, तब हम लोग धीरे धीरे जगत से विड्रॉ होने लग जाते हैं। और विड्रॉ होने माने क्या? हड़बड़ाहट में नहीं जीना, शांत रहो, शांत रहो।
हम इतने एक्साइट हो जाते हैं, एक्साइट मत हो, शांत रहो। और जब तक ये बात समझ में नहीं आती तब तक ऐसे ही चलता रहेगा। ऐसे लोग अच्छे होते हैं, लेकिन उनकी अच्छाई अन्य को परेशान करती है। जैसे हम खाने के लिए बैठते हैं तो अच्छा ही है, बुराई किसी में नहीं है, और खाओ और खाओ, अरे यार वो कोई टिफिन बॉक्स है क्या, दबा के भरते रहो उसको, उसको खाने दो ना अपने मन से। देखो, इसीलिए ये समझ लेना है कि जितना ज्ञान है, जितनी साधना है, सबका सब मन का ही चक्कर है। और उसके पश्चात आगे चलते हैं। अब ये जो तीन थे, कौन तीन थे? अग्नि, वायु और इंद्र। तो बाकी जितने भी देवता थे इनमें से तीनों के बारे में बताते हैं। तस्माद्वा एते देवो अतितरामिव अन्यान देवान यत् अग्निः वायुः इंद्रः ते हि न नेदिष्ठं पस्पृश्रुते स्तुते येन प्रथमो विदांचकार ब्रह्मेति। तस्मात् इसीलिए एते देवाः, ये जो तीन देवा है, कौन हो गए फिर? अग्नि, वायु और इंद्र, ये तीन जो है अतितरामिव देवान, बाकी जितने देवता थे, बाकी कौन से देवता है? तो बाकी के चार कर्मेंद्रिय और चार ज्ञानेंद्रिय, माने बाकी ज्ञानेंद्रियों का इसमें कोई सवाल ही नहीं। इसीलिए देखो ये बात स्पष्ट समझ लो, दुनिया क्या है? केवल दो बातें, नाम और रूप। रूप बाहर है, नाम अंदर है। ये टैब है, ये टैब को पता नहीं इसका नाम टैब है, ये तो रूप है, इसका नाम टैब है, ये मुझे पता है। और मुझे जो ज्ञान हो रहा है बाहर नहीं हो रहा, अंदर हो रहा है। अंदर क्या ज्ञान हो रहा है, ये वस्तु बाहर है। माने जब हम जगत कहते हैं, दुनिया कहते हैं, तो या जगत या दुनिया क्या है, कहाँ है? तो केवल बाहर नहीं है, बाहर भी है, अंदर भी है।
ओ। कारण क्या है? कारण मन ही, जो वस्तु मन में प्रवेश करती है उसी का हमको ज्ञान होता है। तो वस्तु बाहर है, ज्ञान अंदर है, दोनों जगह एक ही मन है। इसीलिए मन के दृष्टि से देखो तो अंदर बाहर का कोई अर्थ नहीं है। जैसे आकाश बाहर है, आकाश कमरे के अंदर है, तो आकाश के दृष्टि से देखो तो अंदर बाहर कुछ है ही नहीं, और यहाँ कि ये जो कमरा है ये भी आकाश के अंदर है। इसी प्रकार से हमारा देह, ये दुनिया, सबका सब मन के अंदर है। तो जहाँ मन ने ये देह के साथ तादाद में छोड़ दिया, उसके बाद हम कौन है, हम कहाँ है, हम क्या है, हम कैसे है, गायब, दुनिया गायब हो गई। तो ये दुनिया है कहाँ? केवल मन में। और इसीलिए मन ही हमको ठिकाने पर ला करके अध्यात्म में लगाना है। लेकिन अपने मन के तरफ ध्यान नहीं, बाहर होता है दुनिया में, ये करना वो करना, ऐसे शांत रहो, शांत रहो, शांत। हड़बड़ाहट से कुछ नहीं होता। मनुष्य का मन तीन स्थानों में समस्या बनता है। पहला स्थान भूतकाल, हमेशा पुरानी बातें, या तो हमेशा भविष्य की चिंता, और तीसरी वर्तमान में एक्साइटमेंट। तीसरे अध्याय में भगवान कहते हैं, मयि सर्वाणि कर्माणि संन्यस्य अध्यात्म चेतसा निराशी निर्ममो भूत्वा युध्यस्व विगत ज्वरः। तीन बातें। सर्वाणि कर्माणि मयि संन्यस्य, सब कुछ हरि कृपा से ही हो रहा है, उनकी इच्छा से ही हो रहा है। ये यदि हमको जीवन में उतारना है तो क्या करें? भगवान कृष्ण कहते हैं, पहले निर्ममो भूत्वा, ममता भूतकाल को लेकर के होती है स्मृतियों के रूप में। फिर निराशी भूत्वा आशा अपेक्षा भविष्यकाल के रूप में होती है, और वर्तमान में विगत ज्वरः एक्साइटमेंट वहां ना हो। ये तीन स्थानों पर हम यदि ध्यान दे तब जाकर के हमारा मन हमारे लिए एक एसेट रहेगा, लायबिलिटी नहीं होगा। अभी हमारी सबकी स्थिति क्या है? यही है, मान हमारा मन बड़ा डिस्टर्ब है, क्या करें?
तो हम करते क्या है, चलो चाय पीते हैं, नहीं तो फिर दारू दवाई खाते हैं, नहीं तो कोई ये करेंगे। कर क्या रहे हैं? केवल अपने मन को शांत करना है। मन को शांत होगा समझदारी से। देखो, कपड़े को दाग लगा है तो ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः, उससे निकलेगा कपड़े का दाग। कपड़े का दाग निकलना है तो उसको डिटर्जेंट लगाओ, साफ करो। माने जहाँ जैसी आवश्यकता है उसको वहाँ करो। तो मन को यदि हमको शांत करना है तो मन के बारे में जानना जरूरी है। तो हमको समझ में आएगा हमारा जो मन है ये तीन दिशाओं में भटकते रहता है, भूत में, भविष्य में और वर्तमान में। ये तीनों से जब शांत हो जाए, इसीलिए भगवान ने कल बताया था शाम को, नहीं ज्ञानेन सदृशम पवित्रमिह विद्यते। ज्ञान के जैसा पवित्र और कुछ भी नहीं है। बाकी का बाहर का जो खड़खड़ खड़े चलते रहे, ज्यादा परेशान मत हो। तो तस्माद् वा एते देवा अतितराम इव अन्यान देवान अग्निर्वायुस्ते येन निर्दिष्टम पस्पृशुस्ते येन प्रथमो विधांचकार ब्रह्मेति। इसीलिए सभी देवताओं को छोड़ करके ये तीन श्रेष्ठ हो गए। माने श्रेष्ठता क्या है? श्रेष्ठता ये है कि अग्नि ने प्रयत्न किया और प्रयत्न करके उसको समझा, समझ में आया। क्या समझ में आया? नहीं, ये वाणी का विषय नहीं है। फिर वायु ने प्रयत्न किया, वायु को समझ में आया यह पकड़ के इधर से उधर उठाना रखना ये विषय नहीं है, सर्वव्यापी है। उसके पश्चात कहते हैं तस्माद्वा इंद्रो अतितरामिव अन्यान देवान स हेनन्यदिष्टम पस्पर्श स हेन प्रथमो विधानचकार ब्रह्मेति। अब ये जो तीन देवता थे, इन तीनों में जो इंद्र था माने मन था, वो तीनों में मन श्रेष्ठ रहा, क्योंकि इंद्रिय, ये दो थे अग्नि और वायु, ये तो हार गए, उन्होंने अपनी हार मान ली। माने क्या, जब तक कि हम ये स्पष्ट नहीं समझते कि आध्यात्मिक साधना माने तस्मात् त्वम् इंद्रियाणि आदो नियम्य भरतर्षभ पापमानं प्रजहि हेन ज्ञान विज्ञान नाशनम। तृतीय अध्याय में भगवान कहते हैं, इसीलिए पहले अपने इंद्रियों पर नियंत्रण करना और इंद्रियों में भी अपनी जिह्वा पर नियंत्रण करना।
जिह्वा पर नियंत्रण करना माने खाने पर और बोलने पर नियंत्रण करना। हमारी जो जिह्वा है ये टू इन वन है, खाने के लिए और बोलने के लिए, इसमें हमको नियंत्रण करना है। तो धीरे धीरे ये फिर हम जगत से उपरत हो जाएँगे। आप दुनिया को कुछ नहीं कर सकते, आप अपने को कुछ कर सकते। क्या? मत देखो, आंखें बंद कर लो, मत सुनो, लोग कुछ भी कहे। जैसे हम लोग वेदांत सुनते हैं ना, वैसे दुनिया की बातें सुनो। वेदांत हमको कहता है कि तुम ब्रह्म हो, हाँ, काम, हाँ, आप हमारे मजाक उड़ा रहे हैं। अच्छा सॉरी सॉरी, आप बेवकूफ हो। आपको कैसे पता चला? उसको मान लिया। हम जब बताते हैं कि ब्रह्म हो तो नहीं मानेंगे। इसका कारण मालूम है क्या है? कारण हम लोग बहुत ही जिद्दी होते हैं, अपनी ही मनवाना, ये हमारा प्रेम होता है। जो छोटी बात को नहीं मानता। कल जैसे कोई लोग आए थे हमको मिलने के लिए, तो हमने कहा सबको बैठो, एक अम्मा का बैठो अम्मा, नहीं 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 स्वामी जी। फिर उसको मैंने बहुत जोर से डांटा, हमने चुप बैठे यहाँ। फिर घबरा के बैठ गई। हमने कहा अम्मा तुमको इतनी छोटी बात बताते हैं कि बैठो, वो तुम मानती नहीं, और मैं तुमको बताऊं तुम ब्रह्म हो मानोगी? और ये दिखाते हैं नहीं हमारा आदर है, आदर विदर कुछ नहीं होता। देखो महाराज, तो ये बाकी के जो इंद्रिय इत्यादि उससे हट गए और फिर मन को इसमें लगाना है। हमारी स्थिति मालूम है क्या है? जैसे आप पानी को ऊपर चढ़ाना चाहते हैं बिल्डिंग के ऊपर, पानी तो ऊपर नहीं जाएगा, फिर उसको प्रेशर लगाना पड़ेगा। तो वहाँ आपने पंप लगा दिया और अपेक्षा ये थी कि पानी ऊपर जा कर के टंकी को भर दे, लेकिन कब से चला रहे, पानी बहुत धीरे धीरे जा रहा है, पंप खाल खराब है क्या, क्या हो गया, कैसे हो गया, चिंतन स्वरूप। और फिर बुलाया प्लम्बर को, तो प्लम्बर ने देखा सब ठीक है, गड़बड़ी कहीं नहीं, फिर क्यों नहीं जा रहा? आपका जो पाइप है ना उसमें पचासों छेद है, तो जितना प्रेशर से पानी ऊपर जाता है छेद में से बाहर निकल जाता है। इसी प्रकार से हमारी जो शक्ति है मन के रूप में प्रकट हो रही है, ये ज्ञानेंद्रियों और कर्मेंद्रियों के छेद से बाहर निकल जाती है, ऊपर तक पहुंचती नहीं।
तो जब तक के ये छेद बंद नहीं करेंगे, देखो संतो, दीप बिल्कुल सहज है, सरल है। तो तस्मात् इंद्र अतितरामी अन्यान देवान। तो जब हम अपने इंद्रिय इत्यादियों का पूर्ण नियंत्रण कर लेंगे, तब हमारा मन हमारे लिए उपलब्ध होगा। अब इसमें आप देखो, जिस वस्तु का हमने दर्शन नहीं किया, जिस वस्तु के बारे में हमने नहीं जाना, उस वस्तु को लेकर के मन में विक्षेप नहीं होते। देखो 2020 के पहले किसी ने सुना था क्या कोरोना? अब 2020 में जब आ गया, अब कोरोना कोरोना इतना हो गया है कि मजाक में भी कोई कोरोना कहे नहीं नहीं नहीं, नहीं करो कोरोना नहीं, फिर डर बन गया। क्यों? कि उसने अपने मन में प्रवेश किया है। इसीलिए पहले इंद्रियों का हमने नियंत्रण कर लिया और फिर इस मन को अपने स्वरूप में लगाया। कस्त्वं कोहम कुतमायातः कामे जननी को मे तातः। तो यह जो इंद्र था वो गया, वहां से यक्ष भगवान गायब हो गए। अब ध्यान से सुनना, आंखों से अन्य को देख सकते हैं, आप अपनी आंखों से अपनी आंखों को देखो, नहीं देखो। किसी ने भी अपनी आंखें नहीं देखी है। एक कॉलेज की लड़की हमको कह रही थी, मुझे मैंने तो देखी है। मैंने बोला यार मुझे भी बताओ, मैं भी देखूंगा। तो उसने अपने पर्स में से छोटा सा आईना निकाला, बोले देखो मैं देखती हूँ। यार तुम तो बड़ी इंटेलिजेंट हो, अब एक काम करो, ये जो तुम आँख देख रहे हो अपनी, उसमें काजल लगाओ। उसमें कैसे जाएगा काजल? क्यों नहीं, तुम देख रही हो तुम्हारी आँख, तुम जो देख रही हो आँख नहीं, आँख का प्रतिबिंब है। तो इसीलिए जब मन अपनी ही तरफ मुड़ता है तो मन गायब हो जाता है और वहां परमात्मा प्रकट होते हैं। यह जो ज्ञान है, यह ज्ञान श्रुति माता हमको देती है।
अंतर्मुखी होना दो प्रकार से। एक तो डिप्रेशन से अंतर्मुखी होना, क्या हो गया पता नहीं, किसी में मन ही नहीं लगता, तो क्या अंतर्मुखी हो गए? हाँ, डिप्रेशन में चले गए। और यदि हमने शास्त्र के सिद्धांत के अनुसार चिंतन करना शुरू कर दिया तो चिंतन और चिंता इसका फर्क समझ में आएगा। जो चिंता के द्वारा प्रभावित होते हैं वो डिप्रेशन में जाते हैं, और जो चिंतन के द्वारा रहते हैं वो स्वरूप को प्राप्त करते हैं। चिंता के लिए टाइम नहीं लगता, फट से शुरू हो जाती है। चिंतन के लिए समय लगता है। इसीलिए जब इंद्र खड़े हो गए और वहां से यक्ष भगवान गायब हो गए, तो वो बाकी इंद्रियों के जैसे अग्नि वायु के जैसे वापस नहीं आए, वो वहां पेशेंस से खड़े रहे। देखो, और जब वो खड़े रहे माने क्या, अब उन्होंने शांत हो गए। और उस शांत में वहां जो विद्या माता है, योग देवी माता जो भी कह लो, वो प्रकट हो गई। और फिर उनको ज्ञान हुआ कि जिसको मैं देख रहा था वो मेरे से अन्य नहीं। अब अपने मंत्र में चले जाओ। यद्वाचानभ्युदितम येन वागभ्युद्यते तदेव ब्रह्मत्वं विद्धि नेदं यदिदमुपासते। जो वाणी का विषय नहीं है, लेकिन जिसके कारण वाणी में बोलने की शक्ति होती है, वो ब्रह्म है, वो ब्रह्म तुम हो। इसको करना कुछ नहीं, इसको पहचानना मात्र है। वहां का जो मंत्र है उसी का ये विस्तार है। यन मनसा न मनुते ये न आहुर्मनोमतम। जो मन का दृश्य पदार्थ नहीं है, जिसके कारण मन में चिंतन करने की क्षमता आती है, वो ब्रह्म है, वो तुम हो। तो जैसे दृष्टि मन ही है, जब वो आंखों के उपाधि से प्रकट होती है। श्रवण शक्ति वो भी मन ही है, जब कानों के माध्यम से प्रकट होती है। इसी प्रकार से मन ये भी ब्रह्म है, यदि उसमें परिच्छिन्नता का विषय ना हो, परिपूर्ण को विषय बनावे। जैसे बर्फ पानी ही है, यदि बर्फ में से रूप रंग को हटा दो।
इतनी सिंपल बात है। ठंडा बर्फ और ठंडा पानी दोनों में क्या फर्क है? बर्फ का आकार होता है, पानी का आकार नहीं है। इसी प्रकार से मन क्या है? जिस मन में अनात्म भाव का प्राधान्य है वो मन है, जिसमें अनात्म भाव का अभाव है वो परमात्मा है। कुछ अन्य है ही नहीं कुछ। एकमेवा द्वितीय नेह नाना से किंचन। इस प्रकार से सभी देवता इत्यादि जहां फेल हो गए वहां मन इस कार्य में लग गया। इसीलिए प्रथमो विदांचकार ब्रह्मेति। देखो महाराज, अब ये तो बता दिया। अब इसके लिए हमको आदेश दिया जाता है। देखो ये जो नाथ संप्रदाय है या सिद्ध मार्ग है, इसमें जैसे उपदेश करते हैं ना, उपदेश को आदेश कहते हैं। आप देखो कभी किसी नाथ संप्रदाय के यहाँ चले जाओ तो वो नहीं कहते कि आइए बैठिए, आदेश। आदेश माने अब चुप, जो बताया वो करो, नो डिस्कशन। तो यहाँ बताते हैं चौथे मंत्र में, तस्यैष आदेशः यदेतद्विद्युतो व्यद्युतदा इति न्यम अमी अमीषदा इति अधिदैवतम। अब यहाँ आदेश देते हैं। आदेश माने क्या? परमात्मा को पहचानने के स्थान और प्रक्रिया क्या है। कहते हैं तस्य आदेशः यदेतद् विद्युतो व्यद्युतदा। तात्पर्य क्या है? जैसे आकाश में बिजली फट से चमक जाती है, इसी प्रकार से ये जो अनुभव है एकदम स्पष्ट हो जाता है। कैसे स्पष्ट हो जाता है? कार्य कारण के परे। जिस अनुभव में अनुभव करता इसका जन्म नहीं होता, वो अनुभव अपना स्वरूप है। कई बार जब ऐसी घटना हो जाती है कि जो कभी अपेक्षा ही नहीं थी, जैसे कभी-कभी हमको कोई व्यक्ति मिल जाता है।
देखा होगा कहीं बचपन में इधर उधर में, और तीसों चालीस पचास साल निकल गए और सडनली कहीं मिल गया, अरे यार कैसा एकदम झटका सा आता है ना, क्योंकि उसमें कहाँ से आया कब आया कुछ नहीं, कार्य कारण नहीं है। तो जो अनुभव कार्य कारण के परे होता है वो अपना स्वरूप है। कार्य कारण हमको मन में फंसाएगा। तो जैसे आकाश में बिजली कड़कती है निकल जाती है एक क्षण के लिए, वहाँ हम विचार नहीं करते यार ये बिजली कहाँ से आई हो, हाँ एकदम अनुभव आ गया। और ये इसको कहते हैं निर्विकल्प समाधि। हमारे एक ग्रंथ में, इस ग्रंथ का नाम है त्रिपुरा रहस्य, जिसको कहते हैं दत्त भार्गव संवाद। उसमें ये प्रसंग आता है। उसमें कहते हैं कि हर एक व्यक्ति अपने जीवन में निर्विकल्प समाधि का अनुभव करता है, हर एक व्यक्ति दिन में दसों बार। लेकिन समस्या ये है कि यह निर्विकल्प समाधि है, यह ज्ञान उसको नहीं है। जैसे यह जागृत अवस्था है, ये ज्ञान हमको है, ये स्वप्न था, ये ज्ञान हमको है, ये सुषुप्ति थी, ये ज्ञान हमको है। और हमेशा उपलब्धि केवल ज्ञानात्मक होती है, क्रियात्मक नहीं होती। देखो, तो जागृत का अनुभव होता है, हम पहचानते हैं, स्वप्न का, सुषुप्ति का, लेकिन ये निर्विकल्प समाधि है, इसकी पहचान हमको नहीं है, इसीलिए इसकी उपलब्धि नहीं होती। ये जो आपका अनुभव है इस समय, इस समय देखो क्या है आपके अनुभव का विश्लेषण करो तो हम कहाँ है, कब है, क्या है, कौन है, कुछ नहीं।
केवल होना मात्र और अपने होने का जो भान है, माने नोइंग इज बीइंग, होना और होने का भान ये दो नहीं है। जैसे वस्तु, वस्तु का भान ये अलग अलग है, लेकिन अपना होना और उसका भान ये अलग अलग नहीं। इस स्थिति में जो अनुभूति है उसको कहते हैं निर्विकल्प समाधि। अब देखो विकल्प किसको कहते हैं? विकल्प माने ऑप्शंस। अभी आज बारह तारीख है कि तेरह तारीख है? आज तो तेरह नहीं नहीं बारह नहीं नहीं कल तो विकल्प हो गए। मैं हूं या मैं नहीं हूं, ये विकल्प है क्या? हमको अपने अभाव का अनुभव नहीं आ सकता। तो यदि हमको अपने अभाव का अनुभव नहीं आ सकता तो मैं हूं, इसमें कोई डाउट हो सकता है? ये जो निर्विकल्प स्थिति है वो यहाँ बताते हैं इस उदाहरण से। तो तस्यैष आदेशः यदेतद् विद्युतो इति अधिदैवतम। अधिदैवतम माने अब यह जो अनुभूति है परमात्मा की, ये बाहर के जगत में भी दिखने को मिलती है, केवल अंदर नहीं, बाहर भी। कितने जीवन में प्रसंग आते हैं, कभी कभी हमको कोई एक आध दोस्त मिल जाता है। एक बार हम कहीं थे और एक मित्र मिल गया जिसको मैंने साठ पैंसठ साल के बाद पहले बार देखा। छोटा होगा और उसने मुझे पूछा कि माफ़ करना, तुम वो हो क्या? तो जैसे उसने पूछा तो मुझे क्लिक हो गया। मैंने उसको उस नाम से बुलाया, अरे तू कब बन गया बाबा जी? तो वो जो अनुभव है उसको कहते जगत में हर एक अनुभूति में परमात्मा प्रकट होता है जब आप खुश होते हो। जहां दुखी हो गए, कंप्लेन हो गए, भगवान कहता है ये मेरा धंधा नहीं, तुम रोते हो। अब ये हो गया आधिदैवतम। अब इसके बाद जो आध्यात्मिक है वो बताते हैं।
पांचवा मंत्र, अथाध्यात्मम यदेतद् गच्छति वच मनः अनेन चैतद् उपस्मरति अभीक्ष्णं संकल्पः। जिस प्रकार से हमारा मन एक स्थान से दूसरे स्थान में जाने के लिए कितना टाइम लगता है। अभी हम लोग यहाँ बैठे और आपको कहा कि जो चंद्रयान चंद्रयान पर लैंड हो गया था वह कैसा होगा, तो यहाँ से चंद्रमा पर पहुँचने के लिए कितना टाइम लगा। देखो, इसी प्रकार से गच्छति इव, क्या मन यहाँ से भाग के वहाँ गया? नहीं, सब मन में ही है। ये बात स्पष्ट समझ लो। हमने आपको ये उदाहरण दिया था स्पेस को लेकर के। सूटकेस भरो तो कितना भी बड़ा सूटकेस हो कम ही होता है, और फिर उसमें जगह कम है तो क्या करेंगे हम? बाहर से जगह डालेंगे उसमें? नहीं, अंदर से खाली करो ना, जगह ऑलरेडी है। इसी प्रकार से परमात्मा को प्राप्त करने के लिए कहीं जाना नहीं है, उसको प्रकट होने दो। जैसे सूटकेस में से कचरा निकाल करके वहाँ जगह ऑलरेडी थी, वो वस्तु के कारण ढक गई थी। इसी प्रकार से हमारा जो स्वरूप है, ब्रह्म स्वरूप, परमात्मा स्वरूप, वो ही इस कचरे के कारण ढक गया है। उसमें से कचरा निकालो, भय प्रकट कृपाला दीन दयाला, भगवान आपके हृदय में प्रकट होते हैं, प्राप्त नहीं होते। देखो, बर्फ का पानी बनाना पड़ता है क्या कि बर्फ पानी ही है? इसी प्रकार से हमको परमात्मा बनना नहीं है, जो बने हैं उसको त्याग देना है। आदमी होता है, पति बनता है, तो पति क्या हो गया? बनावटी है। जो बनावटी है उसका भरोसा नहीं, जो असली है उसका भरोसा है। तो जब पत्नी मर जाती है तो पति को क्या होता है? कुछ नहीं होता, क्योंकि बिना पत्नी के आदमी पति हो ही नहीं सकता। देखो महाराज, धीरे धीरे ये बात सूक्ष्मता से हृदय में उतर के आती है तो पता चलता है ये सब कुछ मन में ही है।
हमको कहीं जाना आना नहीं है। हम यदि गए थे चंद्रमा पर तो क्या वहाँ जाके आए क्या? नहीं है। जिसका संकल्प करो वो प्रकट हो जाता है। और जिसके बारे में हमको जानकारी नहीं है वहाँ हमारा मन जाता नहीं। धीरे धीरे ये बात समझ में आती है। और उसके लिए साधना यही है, शांत रहो, बिना सोए। तो अथाध्यात्मम यदा एतद गच्छति वच मनः, ऐसे लगता है कि हमारा मन यहाँ से उठ करके वहाँ गया, कहीं नहीं जाता मन, सब कुछ मन में ही है। सूटकेस में बाहर से हम स्पेस नहीं भरते, वही है, सूटकेस भी स्पेस में ही है, लेकिन उसको हमने ढक दिया है वस्तुओं के द्वारा। एक आपको होमवर्क देते करते रहो, एक साल लगेगा उसको करने के लिए। जैसे ये फोन है, इसको मैंने ये रुमाल से ढक दिया, तो यदि फ़ोन कहाँ है, फ़ोन कहाँ है, तो मैं परेशान हो जाऊँगा। और बाद में ठीक है यार छोड़ो अब निकलते। और फिर जब हमने ये रुमाल को हटाया तो अरे क्या फ़ोन हमने निर्माण किया है क्या? ऑलरेडी था, वो रुमाल के द्वारा ढक गया था। देखो, इसी प्रकार से परमात्मा ढक गया है पंचकोशों के द्वारा। एक एक कोश को हटाओ, अन्नमय कोश, प्राणमय कोश, मनोमय कोश, विज्ञानमय कोश, आनंदमय कोश, ये सबको हटा दो। घूंघट के पट खोल तो ही पिया मिलेंगे। त्यागे नहीं के अमृतत्व मानसो। परमात्मा की प्राप्ति नहीं होती, परमात्मा की पहचान होती है। क्रिया से जो प्राप्त होता है वो नश्वर है, और ज्ञान से जो अनुभव होता है वो वास्तविक है। तो यहाँ उन्होंने दूसरा अध्यात्म उपदेश किया है, स्मृति अभीक्ष्ण संकल्प। इसी प्रकार से जैसा हम बाहर के जगत में, वैसा ही अपने अंदर भी यह परमात्मा का स्मरण चिंतन करके तुरंत उसका अनुभव कर सकते हैं आत्मरूप से। देखो, अब इसके बाद इस तत्व को पहचानने के लिए क्या उपासना करनी है, अभी बाहर की दो बातें बताई, दुनिया में और अंदर में, मन में। अब आगे कहते हैं, तद्ध तद्वनम नाम, तद्वनम इति उपासितव्यम। स स य एतदेव वेदाभिः। ऐनं सर्वाणि भूतानि संवाञ्छन्ति। तद् तद्वनम नाम इति उपासितव्यम। अब यह जो ब्रह्म है, यह जो परमात्मा है, यह जो भगवान है, उसकी उपासना कैसी करते हैं? तद्वनम नाम। वनम माने भजनीयम। भजनीयम माने क्या? भजन का अर्थ तीन होते हैं। भज सेवायाम, शरीर से सेवा करे, वाणी से नाम स्मरण करे, नाम जप करे और मन से तत्व का चिंतन करे। जब हम अपने पूर्ण व्यक्तित्व को इसी कार्य में लगा देते हैं, लेकिन कहीं फंसते नहीं, कर्म में लगे तो उसी में लगे हैं, भगवान को भूल गए। यदि जप करने बैठे वही जप कर रहे, आत्मचिंतन भूल गए, नहीं, हर चीज की आवश्यकता है। लेकिन नॉर्मली क्या हो जाता है, हम एक ही साइड में लगे रहते हैं। सेवा करेंगे तो सेवा इतनी करेंगे कि अगला वाला आदमी परेशान हो जाता है इनकी सेवा से। यहाँ तो जप करेंगे तो दिन भर हाथ, हाथ, हाथ में माला घुमाते रहेंगे, घुमाते रहेंगे। यहाँ तो फिर चिंतन करेंगे तो बाकी सब छोड़ दिया। नहीं, सबकी आवश्यकता है जीवन में। देखो, इसीलिए तद तद्वनम नाम इति उपासितव्यम। और इस प्रकार से जो व्यक्ति अपने शरीर, वाणी और मन, इन तीनों को परमात्मा में पूरी तरह से लगा देता है, उसके माध्यम से प्रभु प्रकट होते हैं। ध्यान से सुनना, परमात्मा की प्राप्ति नहीं होती। सूटकेस में हम बाहर से लेकर के कटोरी भर एक स्पेस नहीं डालते, वो ऑलरेडी है वहां। खाली करो, स्पेस वहां ऑलरेडी है। इसी प्रकार से परमात्मा में देहात्म भाव और जीवात्म भाव, ये दो कचरे भरे हुए, इन दोनों को हटा दो तो वहां परमात्मा उपलब्ध है। करना कुछ नहीं है।
तो उपासना क्या हो गई? उपासना कठोपनिषद में अंतिम मंत्र में बताते हैं। यदा सर्वे प्रमुच्यन्ते कामा यस्य हृदि श्रिताः अथ मर्त्यः अमृतो भवति अत्र ब्रह्म समश्नुते। जब हमारे अंतःकरण से सभी कामनाएँ हमेशा के लिए मिट गई है, अब कोई कामना नहीं, कामना रहित अनुभूति को परमात्मा कहते हैं। समाधि यही है। प्रजहाति यदा कामान सर्वान पार्थ मनोगतान। हे अर्जुन, जब अंतःकरण की सभी कामनाएँ हमेशा के लिए मिट गई है, इसका मतलब ये नहीं कि सो रहा है, नहीं, आत्मन्येवात्मना तुष्टः, he is at peace, fulfilled in his life. Fulfilment माने क्या? There are no loose ends left. भगवान पंद्रहवें अध्याय के अंतिम श्लोक में कहते हैं, एतद् बुद्ध्वा बुद्धिमान स्यात् कृतकृत्यश्च भारत। जीवन में कृतकृत्यता आ गई, अब कुछ करना बाकी नहीं है, कुछ पाना बाकी नहीं है, कुछ खोना बाकी नहीं है। देखो, लाइफ इज फुलफिल्ड. ऐसे को कहते हैं सर्वाणि भूतानि एनम संवांछन्ति। ऐसे साधु संतों को सभी चाहते हैं। देखो, और वो सभी के सभी उसको इसलिए नहीं चाहते कि कुछ मिलता है, और साधु संतों को कोई प्रयत्न भी नहीं करने हैं। अब मुझे बताओ, एक जगह में एक लोहे का टुकड़ा है, दूसरे जगह में एक मैग्नेट है, चुंबक है। तो ये चुंबक को किसी को इनविटेशन देना पड़ेगा क्या, यार मेरे पास भी आ जाओ? नहीं, जो उसके मैग्नेटिक फील्ड में आ गया अपने आप खींचा जाता है। लेकिन वही यदि लोहे का टुकड़ा हो तो आवाज करेगा, खींचा नहीं जाएगा। इसी प्रकार से जिसने अपने व्यक्तित्व को इस छोटे दायरे से मय रुमो रतो रतय माया इसे हटा दिया है, धीरे धीरे उसका जो आध्यात्मिक मैग्नेटिक फील्ड है वो ऐसा बढ़ने लग जाता है कि जिसका कोई अंत नहीं। इसीलिए सभी उसको प्रेम करते हैं।
इतनी सिंपल बात है। तो सर्वाणि भूतानि एनम संवांछन्ति। अब इसके पश्चात आगे बड़ा विचित्र प्रश्न है। विद्यार्थी कहता है, उपनिषदम भो ब्रूहि इति उक्ता ते उपनिषद ब्राह्मी वाव। त ते उपनिषद अब्रूमेति। अब विद्यार्थी कहता है कि भगवान गुरु महाराज मुझे उपनिषद बताओ। तो गुरु महाराज अभी तो तू सिनेमा की कहानी बता रहा था। उपनिषद ते ब्रूहि, उपनिषद ही तो बताया तुमको। तो गुरु ने जब विद्यार्थी ने यह प्रश्न पूछा मुझे उपनिषद बताओ, तो इसका तात्पर्य क्या है? इसीलिए हम बताएँ आपको ना, शास्त्रों का जब तक के तात्पर्य निर्णय निकालने की प्रक्रिया नहीं होती तब तक के गलत फहमी ज़्यादा हो सकती है। तो इसका तात्पर्य क्या हो सकता है? उपनिषद ब्रूहि माने हे भगवान आपने सब कुछ बता दिया, अब मुझे ये बताइए कि इस तत्व को प्राप्त करने के लिए क्या-क्या क्वालिफिकेशन होने चाहिए। ध्यान से सुनना, अध्यात्म के क्षेत्र में कोटा सिस्टम नहीं है। आपको ओबीसी होना चाहिए, शेड्यूल कास्ट होना चाहिए, माइनॉरिटी होना चाहिए। हम लोग क्या अपेक्षा करते हैं कोटा सिस्टम? तो स्वामी जी आपके लिए ठीक है, आप तो संन्यासी है, लेकिन हम गृहस्थ है ना। अरे गृहस्थ ये कोई क्वालिफिकेशन है क्या कि गृहस्थों के लिए ज़्यादा कोटा रियलाइजेशन के लिए और संन्यासी को धक्के खाते रहो, ऐसे नहीं होता। देखो महाराज, नायमात्मा बलहीने न लभ्या। जो छुई मुई होते हैं ना, छुई मुई मालूम है ना आपको, टच मी नॉट, वो छोटा सा पौधा होता है ना, उसको हाथ लगा, ऐसे नाजुक लोगों के लिए तत्व नहीं है। तो क्या उपनिषद के उपलब्धि के साधन है और क्या हम में होना चाहिए, ये बातें विद्यार्थी ने पूछी और उसके उत्तर में अब गुरु महाराज बताएँगे।
आठवें मंत्र में कहते हैं, तस्यै तपो दमः कर्मेति प्रतिष्ठा वेदा सर्वांगानि सत्यम आयतनम। अब ये जो ब्राह्मी उपनिषद तुमने पूछा था शिष्य महाराज, उसके लिए क्या क्या साधना करने पहले तपहा, जीवन में तपस्या होना आवश्यक है। तपस्या के लिए क्या करना है? दिसंबर के महीने में गंगा जी में गले तक खड़ा होकर के हाथ ऊपर करके ओम नमः शिवाय का जप करना है। नहीं, ये बात स्पष्ट समझ लो। तपस्या के अर्थ टॉर्चर करना नहीं है। तपस्या का अर्थ है हम में ये दो चीजें होनी आवश्यक है। एक आत्मविश्वास और दूसरा किसी पर भी परावलंबन ना हो। ये दो चीजों को जागृत करने के लिए तपस्या करते हैं। तो जैसे आ, विंटर है, ठंड है, फिर भी हम गर्म कपड़े नहीं पहने, तो क्या कर रहे हैं हम? अपने में आत्मविश्वास जागृत कर रहे हैं कि हाँ मैं इसकी सिवा भी रह सकता हूँ। आत्मविश्वास जागृत हो गया, उसके बाद पहनो गर्म कपड़े, कोई बात नहीं। उसी प्रकार से खाने के लिए, चलो मैं अब एकादशी करना शुरू करता हूँ। तो जैसे दशमी आएगी तो दशमी में इतना दबा के खाएँगे क्योंकि कल खाना नहीं है। और फिर एकादशी के दिन क्या खाना है? साबूदाने की खिचड़ी, साबूदाने का वड़ा या फल, पूरा दिन उसी का चिंतन। और द्वादशी के दिन, कल तो एकादशी में खाया नहीं था, इसे डबल। तो यदि आप वास्तविक में कोई उपवास का अभ्यास करें तो पानी तक नहीं पीना नहीं माने रहे, क्या होगा? मर जाएँगे तो मरने दो। एक क्षण ऐसा होता है जहाँ तक आप यदि पहुँच जाओ और वो क्षण निकल गया, उसके बाद आपको भूख परेशान नहीं करेगी। तो यह जो क्षमता है अपने आत्मविश्वास को जगाने की, उसको कहते हैं तपस्या। देखो, तो आप लोग सब गृहस्थ हो। गृहस्थ लोगों की विशेषता क्या होती है? स्वामी जी ये होममेड है, होममेड है। अब घटिया होता है, हमको अच्छा कहना पड़ता है, होममेड है, होममेड है। यदि इतना होममेड का आपको शौक है तो तपस्या करने के लिए हिमालय क्यों जाते हो? होममेड तपस्या।
पति पत्नी में साथ रहते हुए भी प्रसन्न रहो, इससे बड़ी तपस्या क्या हो सकती है? देखो महाराज, अपने आत्मविश्वास को जागृत करना है और दूसरा परावलंबन का त्याग। किसी से भी जितनी कम हो सके उतनी सेवा लो, ये बहुत आवश्यक है तपस्या। फिर दम, दम माने अपने इंद्रियों पर संपूर्ण नियंत्रण। इंद्रियों में से एक इंद्रिय अपनी जिह्वा रसना, उसके लिए साधना क्या है? वही है, देखो सुनो मत बोलो। तो तपस्या दम क्या हो गया है? दोनों, खाने पर कंट्रोल और बोलने पर कंट्रोल। बोलने पर कंट्रोल दो प्रकार से, अपने आप से मत बोलो और किसी से भी बोलने के पहले प्रश्न पूछ लो, क्या बोलने की जरूरत है? कितने बार हम बोलते जब आवश्यकता नहीं होती और फिर पछताते हैं, मैंने ऐसा नहीं कहना चाहिए। कारण क्या? कंट्रोल नहीं है। इसीलिए दमो, तपो दमा, फिर कर्म प्रतिष्ठा। जीवन में निकम्मे ना रहे, never retire in life, produce wealth, retire मत होना। ये सबसे भयानक चीज है। आप बिजी रह करके भले अपने लिए काम ना करें, पैसे कमाए, लेकिन अपने लिए नहीं अन्य के लिए। आपको जो क्षमता दी है प्रभु ने, उसका उपयोग करें, उसको वेस्ट नहीं करना है। कर्मेति प्रतिष्ठा वेदा सर्वांगानी, और उसके लिए शास्त्रों का अध्ययन हमारे जीवन का अविभाज्य अंग हो जाए। और उसके लिए हाथ में कागज पेंसिल लेकर के नहीं, श्रवण मनन निधिध्यासन। श्रवण माने सुनना है। देखो, रोज सुबह शाम एक ही सत्संग, समझो अभी ये सत्संग जो है, तो आपने सुबह सुना एक सवा घंटा, शाम को उसी को सुना, तो आप देखेंगे वही आप दो बार सुनो तो दो बार आपको भिन्न भिन्न उपलब्धियां हो जाएगी, क्योंकि जिस समय आप सुन रहे हो उस समय आपके मन की स्थिति कैसी है उसके अनुसार आपको ज्ञान होता है। कई बार हमको लोग कहते हैं, स्वामी जी आपके प्रवचन हमने दो तीन बार सुने, हर बार अलग लगता है। हमने कहा प्रवचन वही है, तुम्हारा मन की स्थिति अलग है। देखो, तो वेदा सर्वांगानी और सत्यम आयतनम। और प्रतिष्ठा क्या है? प्रतिष्ठा है सत्य।
तो कठोपनिषद कहती है, अस्ति इति उपलब्धव्यः तत्वभावेन प्रसीदति। परमात्मा की उपलब्धि होने में होती है कि मैं हूँ, इसको कोई नहीं काट सकता। अस्ति इति उपलब्धव्य। मैं जड़ हूँ, मैं चेतन हूँ, ये नहीं कह रहे हम, केवल मैं हूँ, अपना होना मात्र। अपने होने का जो भान है वही सत्य है। हमको दुनिया का भान है, कौन आया कौन गया, कितने आए कितने गए। भान, जब दुनिया का भान समाप्त हो जाता है तब हम अपने पर वापस आ जाते हैं। तो सत्यम आयतनम। अच्छा महाराज, अब नौवें मंत्र में कहते हैं, अंतिम मंत्र है, यो वा एताम एवं वेद अपहत्य पाप्मानम अनंते स्वर्गे लोके जेये प्रतितिष्ठति प्रतितिष्ठति। यो वा एताम एवं वेद, इस प्रकार से जो अपने स्वरूप को पहचानता है। देखो मूल भेद क्या है, मैं इसको जानता हूं, माने जाना गया पदार्थ और मैं अलग अलग है, लेकिन मैं मुझे जानता हूं तो कैसे जानते हैं? इंद्रियों के द्वारा नहीं। क्या हम अपने को निर्माण करते हैं? नहीं। क्या हम अपने को भूल जाते हैं? नहीं। क्या हम अपने अभाव का अनुभव करते हैं? नहीं। तो अपना जो होना है वो सभी से निरपेक्ष है, उसी को कहते हैं यो वा एताम एवं वेद। इस प्रकार से जो अपने होने के भान में ही मस्त है, चुस्त है, स्वस्थ है, व्यस्त है। ट्राई करो, पहले आप हमारे पीछे जो नीले रंग का बैकड्रॉप है उसको देखो और अपना अनुभव देखो, क्या अनुभव हो रहा है। तो आपका अनुभव ये है कि आप अपने से दूर चले गए हो, क्योंकि पदार्थ दूर है। अब वहाँ से हट करके अब ये हमारा जो कैमरा है इसको देखो।
अब ये जो आपका अनुभव है, आप पहले के कंपैरिजन में इसमें अपने नज़दीक आ गए। अब आप अपनी आँखों को देखो। तो इसमें देखने वाला और देखा गया, ये भेद समाप्त हो गया। ये है अपना स्वरूप। हम सो नहीं रहे हैं, सब ज्ञान हो रहा है, लेकिन किसी भी शब्द को लेकर के टीका नहीं, टिप्पणी नहीं, विक्षेप नहीं, उसका होना नहीं होना उसका कोई मतलब नहीं। जैसे आकाश सबको आधार देता है, किसी के द्वारा प्रभावित नहीं होता। देखो संतो, यो वा एताम एवं वेद अपहत्य पापमानम, ये पापमानम अपहत्य, इस पापी को हटा देते हैं। कौन पापी है? पापी है मैं अरु मोर तोर तय माया। पापी कौन है? मैं जानने वाला, मैं रियलाइज, मैं दुखी, मैं सुखी, मैं सफल, मैं असफल, मैं स्त्री, मैं पुरुष। ये जो मैं मैं बकरे हैं ना, इसकी बलि चढ़ती है। वह होना जिसमें किसी का जन्म नहीं होता। आदमी होता है, पति का जन्म होता है। तो पति का जन्म कहाँ से होता है? एक आदमी ने स्त्री से विवाह कर लिया, तो जैसे बच्चे पैदा होते हैं वैसा आदमी पैदा, ये पति पैदा होता है क्या? कहाँ है पति? देखो महाराज, जो न होते हुए दुखी हो रहा है, इसको आप क्या करोगे? जैसे छोटे बच्चे कई बार अपना ही प्रतिबिंब देखते हैं दर्पण में और दुखी होते हैं, इसी प्रकार से जो नहीं है वो दुखी हो रहा है, उसको आप क्या कर सकते हो? यही पापी है। अपहत्य पापमानम।
जो गलत धारणाएँ हैं अपने बारे में, जगत के बारे में, भगवान के बारे में, साधना के बारे में, और भगवान का अनुभव क्या है, गॉड रियलाइजेशन क्या है, सेल्फ रियलाइजेशन क्या है, ये सब गलत धारणाओं से मुक्त होकर के जो धारणा रहित अनुभूति है, धारणा युक्त अनुभूति है, पहले मैं पापी था अब मैं पुण्यवान हूँ, पहले मैं गुस्सा करता था अब मैं गुस्सा नहीं करता हूँ, दोनों महापापी है, केवल होना मात्र। और इसीलिए इस अनुभव में अभिमान नहीं हो सकता। अभिमान माने परिच्छिन्न। तो ये कमरा मेरा है, बाहर का आकाश वो नहीं मेरा। देखो, जब हम छोटे दायरे में रहते हैं तब जीव है, जब छोटे दायरे का त्याग कर देते हैं तो परमात्मा है। तो यो वा एवं एताम एवं वेद अपत्य पापानम स्वर्गे लोके, फिर वो स्वर्ग में पहुँच जाता है। स्वर्ग क्या है? स्वर्ग कोई स्थान नहीं है जहाँ बहत्तर लोग मिलते हैं, वो स्थान नहीं है। स्वर्ग है स्व माने अपना स्वरूप, ग माने गति, गति माने लक्ष्य। हमारा लक्ष्य अपना स्वरूप है। क्या है अपना स्वरूप? सत्यम ज्ञानम अनंतम ब्रह्म यो वेद निहितम गुहायाम परमे व्योमन्न सोष्णुते सर्वान कामान सह ब्रह्मणा विपश्चितेति। जो सच्चिदानंद अपना स्वरूप है, उसको कहाँ ढूँढने जाए? परमे व्योमन्न, अपने ही चिदाकाश में ही सब कुछ है, बाहर कुछ नहीं। ऑल इंक्लूसिव। आप ये प्रश्न पूछ सकते हो, कहाँ पृथ्वी है, कहाँ पानी है, कहाँ अग्नि है, कहाँ वायु है? ये प्रश्न नहीं बनता। आकाश कहाँ है? उत्तर क्या मिलेगा? आकाश कहाँ नहीं है। तो आकाश को प्राप्त करने के लिए हमको कहीं जाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हम आकाश में ही है। इसी प्रकार से हमको परमात्मा को प्राप्त करने की जरूरत नहीं, हम परमात्मा में ही है।
अब ये उपलब्धि कैसी होगी? ये कैसी उपलब्धि है? ये उपलब्ध की उपलब्धि है, प्राप्तस्य प्राप्ति। तो यदि हमको आकाश को पहचानना है तो क्या करना पड़ेगा? ये आकाश ये जो दीवालों को इकट्ठा करके रखा है उसके प्रति उदासीन हो जाओ। तोड़ने की जरूरत नहीं है, मारने की जरूरत नहीं है, आत्महत्या करने की जरूरत नहीं है, त्याग करने की जरूरत नहीं है, केवल अपने आप को पहचानना मात्र है। तो स्वर्गे लोके यही स्वर्गलोक है, अपना स्वरूप स्वर्गे लोके प्रतिष्ठति। फिर वो इस अनुभूति में आकर के प्रतिष्ठावान हो गया। यही जीवन की परिपूर्णता है, इसके आगे और कुछ नहीं। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम श्री गुरुभ्यो नमः। हरि ओम।